लहंगे की लंबाई कम करनी है हमें, तो हम नीचे से करेंगे तो हमारा कैनवास वगैरह सब फिनिशिंग ख़राब हो जाएगी। तो हम इसको ऊपर से कटिंग करेंगे। ऊपर से ये हम लेफा निकाल देंगे यहाँ से। देखिए हमने इसका लेफा निकाल दिया है। अब हम जितनी लंबाई कम करनी है हम कट कर लेते हैं ऊपर से। इस तरह से हमें लहंगे को फोल्ड करना है और नीचे से एकदम फिनिशिंग से बराबर रखना है। अभी हम इसको दो इंच जितना कटिंग करेंगे। यहाँ से हमने मार्क कर दिया है। अभी हम इसको कट कर लेते हैं। कट करने के बाद हम इसमें हल्के हल्के टक्स लगाएंगे। किस तरह से टक्स लगाना मैं बताऊंगी आपको। देखिए इस तरह से मैं इसको कट कर लेती हूँ। इस तरह से हमारे लहंगे की फिनिशिंग भी ख़राब नहीं होगी। देखिए ये कटिंग कर दिया हमने। आपको जितना लंबा कट करना उस हिसाब से कर सकते हैं। अब मैं टक्स के आगे यहाँ पे हल्का हल्का कट लगा देती हूँ। कितने टक्स लगाने देखिए इस तरह से। अभी हम इसको अंदर की साइड में टक्स लेंगे। देखिए इस तरह से हल्के हल्के टक्स लगाना है त्रिकोण साइड में। देखिए मैंने उल्टा कर दिया इसको और इस तरह से मैंने टक्स लगाए हैं। हमें जितना पाँच या छः जितने टक्स आए उस हिसाब से जितना लेफा है उस हिसाब से हमें टक्स लगाना है। देखिए इस तरह से हमारे टक्स लग गए हैं। अभी हम इसका लेफा लगाएंगे वापस। तो हमें सीधी सा पीछे की साइड से लेफा लेना है इस तरह से और इस तरह से हम लेफा लगा देंगे। और ये भाग थोड़ा सा कम हो गया था तो मैंने फिर से बराबर किया इसको। ये देखिए हमारा लेफा लग चुका है और इसकी फिनिशिंग वैसी की वैसी ही है। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ मुझे कमेंट में बताएं। और इस तरह से आप लहंगे की लंबाई कम कर सकते हैं और नीचे से ये कैनवास खोलने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Thank you.